एक रहस्यमय गुमनाम रात, जब चांदनी के बादलों ने आसमान को अपने साये में ढक लिया था, उस रात की कहानी थी। गहरी आवाज़ों की गूंज और घने जंगल का डरावना माहौल था। यह कहानी एक प्यार और भय से भरी रोमांचक प्रेम कहानी है, जो एक रहस्यमय और भयानक मकान में बुनती है। किसी गाँव में जहाँ लोग अपने अपने सपनों के पीछे भागते रहते थे, एक अजीब सी हवा फैली हुई थी। लोग उसे अज्ञात समझकर उसे नज़रअंदाज करते थे, लेकिन वह रहस्य अब और किसी के सामने नहीं छुपा था। उस गाँव में रहने वाला एक युवक जिसका नाम था रवि, जो एक स्थानीय कलाकार था। एक दिन रवि ने गाँव के पुराने मकान में नए परियोजना के लिए काम शुरू किया। वह उस मकान के गहराइयों में डूबता गया, लेकिन उसे एक अजीब सी ऊंचाई महसूस होने लगी। जैसे कि उसने उस बुटीक मकान के दरवाजे को खोला, उसे अजीब आवाज़ें सुनाई दी। कौन है? रवि ने आवाज़ अंदर से गूंजी। कोई जवाब नहीं आया। रवि ने धीरे धीरे मकान के अंदर चलना शुरू किया। उसे महसूस किया कि कोई उसका साथ दे रहा है, लेकिन उसके दिल को एक अजीब सा डर सता रहा था। रवि को लगा कि कुछ बुरा होने वाला है, लेकिन उसने अपने डर को दबा दिया और आगे बढ़ते हुए कहा, कृपया दिखाई दें, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊँगा। धीरे धीरे रवि ने मकान की अंधेरों कोनों की ओर बढ़ा। वहाँ उसने एक स्त्री को देखा जो वेश्या के रूप में सजी थी। वह उसे देखकर भयभीत हो गया, लेकिन वह स्त्री उसे बुलाने लगी। आओ मेरे पास आओ, उसने कहा, तुम्हें घर की शांति और सुख का अनुभव होगा। रवि के दिल में एक अजीब सा आकर्षण था जो उसे उस स्त्री के पास आने के लिए मजबूर कर रहा था। वह चाहता था कि वह इस रहस्यमय स्थान का राज जान ले, इसलिए उसने उसकी ओर आगे बढ़ते हुए अपने कदम रखे। स्त्री ने उसे अपनी गोदी में बुलाया और उसे अपने साथ बैठने के लिए कहा। मैं तुम्हें मेरे राज के बारे में बताऊँगी, उसने कहा, लेकिन पहले तुम्हें मुझसे एक प्रतिज्ञा करनी होगी। रवि ने स्वीकार कर लिया। उसने स्त्री की आँखों में देखा और उसने उसकी प्रतिज्ञा की। मेरा रहस्य यह है, स्त्री ने कहा, मैं एक प्रेत हूँ, एक आत्मा जो इस मकान के अंदर बंद है। मैं तुम्हें इस आत्मा के संग से मिलवाऊँगी, लेकिन तुम्हें मुझसे प्रेम करना होगा। रवि की हालत खराब हो गई थी, लेकिन वह अभी भी विश्वास नहीं कर पा रहा था कि वह क्या सुन रहा था। लेकिन उसकी आँखों के सामने से आँसू नहीं रोके जा सकते थे। वह समझता था कि उसके दिल का एक अंश उस स्त्री के लिए तैयार था।
वह प्रेम करने के लिए तैयार हो चुका था। उसके बाद रवि ने उस स्त्री के साथ रहना शुरू कर दिया। उसने उसे प्यार करने और संभालने का प्रयास किया, लेकिन उसे हमेशा यह भय रहता था कि उसका प्रेम उस प्रेत के साथ क्या होगा। वह रोज रात को स्त्री के साथ उसे रात की कई अजीबोगरीब गतिविधियों में ले जाता, जिसमें उसकी रोमांचक और डरावनी कहानियाँ शामिल थी, लेकिन उसका डर हमेशा उसके दिल में बसा रहता था। एक रात रवि ने अपने डर को सामने लाने का फैसला किया। उसने स्त्री से कहा, मैं तुम्हें प्रेम करता हूँ, लेकिन मेरा डर अब भी असली है। क्या तुम मुझे यह सब समझा सकती हो? स्त्री ने उसके हाथों को पकड़ा और कहा, हाँ रवि, मैं तुम्हें समझाती हूँ। मेरे साथ होने का मतलब यह नहीं कि मैं तुम्हें किसी भी प्रकार का डर होगा। प्रेम में डर होना सामान्य है। हम साथ हैं, हम साथ में इसका सामना कर लेंगे। रवि ने स्त्री के शब्दों को सुना और उसके दिल में एक नई आशा की किरण उगाई। वह जानता था कि अब उसका साथ उसे हमेशा के लिए नहीं छोड़ेगा। इस प्रेम की कहानी में रवि और स्त्री ने अपने डरों का सामना किया और एक दूसरे के साथ रहकर उन्हें पार किया। वे एक दूसरे के साथ हमेशा के लिए जुड़ गए और उनका प्रेम अज्ञानता और डर के साथ बढ़ा। इस भयंकर और रोमांचक प्रेम कहानी ने उन्हें एक साथ बाँध दिया, जो अब कभी भी नहीं टूटेगा।